मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practicing obstetric and gynaecology more than 25 years. आजकल चाय कॉफी के बदले ग्रीन टी बहुत लोग लेने लगे हैं, क्योंकि ग्रीन टी एक हेल्दी ऑप्शन है, इनमें antioxidants होते हैं और उसमें एनर्जी बूस्ट मिलता है। आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं क्या ग्रीन टी प्रेग्नेंसी के दौरान लेने से बेबी पे क्या असर हो सकता है। ग्रीन टी प्रेग्नेंसी के दौरान या प्रेग्नेंसी से पहले जब हम लेते हैं तो इसका जरूर असर पड़ता है। पहला असर है, प्रेगनेंसी प्लानिंग के दौरान जब हम ग्रीन टी लेते हैं तो ग्रीन टी में antioxidants रहते हैं जो folic acid का absorption कम करते हैं। प्रेगनेंसी प्लानिंग में folic acid का अच्छी मात्रा में लेना बहुत ही जरूरी होता है। इनफैक्ट हम लोग folic acid की सप्लीमेंट्स देते हैं, लेकिन वो एब्जॉर्ब ही नहीं हुई तो उसको शरीर को कोई यूज नहीं होता, क्योंकि folic acid की कमी से बेबी के ब्रेन एंड spinal cord में डिफेक्ट होते हैं। जो मेजर दो डिफेक्ट है ना, इनको बोलते हैं स्पाइना बाइफिडा एंड anencephaly. तो इसीलिए प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के पहले तिमाही में इसका लेना बहुत ही जरूरी होता है। इसकी कमी से अबॉर्शन यानी कि गर्भपात के चांसेस भी बढ़ते हैं या कभी-कभी डिफेक्टिव एम्ब्रियो तैयार होता है। और यही रीजन है कि प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के दौरान हमें ग्रीन टी का सेवन कम करना है या बंद करना है। इसका दूसरा असर रहता है iron Absorption में। ग्रीन टी में tannins होता है और ये टैनिन की वजह से हमारे शरीर में आयरन एब्जॉर्ब नहीं होता और आयरन अच्छी मात्रा में एब्जॉर्ब होना प्रेगनेंसी के दौरान बहुत जरूरी रहता है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान अपनी खून की मात्रा लगभग 40% से बढ़ती है और एनीमिया प्रिवेंट करने के लिए हमें अच्छी मात्रा में आयरन लेना और उसका absorption होना जरूरी होता है। और तीसरा असर होता है ग्रीन टी में कैफीन होती है। ये कैफीन की मात्रा कॉफी से कम रहती है, लेकिन कैफीन तो इसमें रहता है। प्रेगनेंसी के दौरान जो अलाउड कैफीन कंजम्पशन है ये 200 मिलीग्राम्स पर डे है और ग्रीन टी में 25 टू 45 मिलीग्राम, अ, कैफीन रहता है। कैफीन हम जब ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो अबॉर्शन के चांसेस बढ़ते हैं, उसके साथ ही बेबी का बर्थ वेट कम होता है, बेबी की तरफ पहुंचने वाला खून कम रहता है, बेबी अविकसित होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये तीन महत्वपूर्ण रीजंस है और इस यही वजह है कि प्रेगनेंसी के दौरान हमें ग्रीन टी का सेवन नहीं करना है। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें जरूर लिखिए और हमारे gynaec infertility IVF related video जरूर देखते रहिए। धन्यवाद।